class 12 term on max sample paper का question number 42 है अगर इसे previous video आपने अभी तक नहीं देखा है तो complete list का link description में मिल रहेगा साथ जाथ अगर इसके handwritten PDF solution डाउलोड करना चाहते है तो उसका link description में मिल रहेगा for which value of m is the line y equals to mx plus 1 और tangent to the curve y square equals to 4x है ना यहाँ पे हमें इस type से दिया हुआ है तो हमें बताना है for which value आपने यानि की M का value हमें यहाँ पे simply बताना है तो यह line है हमारा है यह line है और यह हमारा क्या है यह हमारा यहाँ पे देखने को मिल रहा है हमें line का equation दिया हुए है और एक हमें curve दिया है y square equals to 4x तो आईए curve डाम्लोड करें डाम्लोड करें मैं बोलरो ड्रॉ करें ठीके यह देखिया आपका यह क्या होगा x axis यह होगा x dash axis यह होगा y axis यह होगा negative y that is y dash अब हमें दिया है y square equals to 4x यानि कि y के negative और positive value दोनों हम लोगा क्या होगा यहाँ पर एस step से हमें देखने को मिलेगा इस step से graph हमें देखने को मिलेगा y square equals to 4x का ठीके यह graph हो गया और अगर इस equation को देखें तो कितना है y equals to MH plus 1 यह होगा इसका intercept यानि कि कहा से one point से one intercept से इस के उपर क्या है इस curve के उपर tangent formation कर रहा है क्या कर रहा है tangent का formation कर रहा है तो जब अगर आप इस point को देखोगे तो ये point कैसा point है ये point ऐसा point है जो इस line पे और इस curve पे दोनों में common point है मतलब अगर ये point हम लोग निकालते हैं तो दोनों को satisfy करेगा इस line को भी और इस curve को भी यानि कि इस point को निकालना है हमें और ये जो point होगा वो क्या होगा ये line पे भी होगा, curve पे भी होगा बतलब ये common point है, कैसा point है common point है common point है, तीक है अच्छी बात है, बिल्कुल अच्छी बात है तो अगर हमें क्या निकालना है y का value y square di equal to 4x y का value उतना है तो आए इसको लिखेते हैं that is mx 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 plus 1 mx plus 1 ka whole square equals to 4x है ना आए इसकोर करते है a square that is m square x square plus b square plus 1 plus 2ab that is 2mx equals to 4x equals to 4x ठीक है तो हमारे पास हो गया m square x square इसको पहले लिख रहते हैं 2mx और इसको plus में इधर आए तो minus में और a इधर चला गया तो plus 1 equals to 0 ठीक है बस इसको हमने अच्छे से stable किया है अच्छे से arranged किया है m square x square plus x x दोनों के पास से x common ले रहे हैं तो क्या होगा 2m minus 4 into x plus 1 equals to 0 अब यहाँ पे आपको quadratic equation देखने को मिल रहा है तो एक quadratic equation कैसा होगा जिसका equal root होगा नहीं से मुझे मैं एक्छा equal root कैसे होगा तो देखे equal root इस तरह से होगा क्योंकि हमने देखा इक common point है यानि कि जो हम लोग जोरोज निकालेंगे वो इसके लिए भी और इसके लिए भी सेम होगा यानि कि यहाँ पे आप discriminant के बारे में क्या बोल सकते हो कि यहाँ पे यहाँ पे अगर आप D निकालोगे वो equals to 0 हैगा class 10 में आपने पढ़ रखा है na 11 में आपने पढ़ रखा है D का formula क्या होता है that is B square minus 4 A C equals to 0 discriminant इसी में आता है जब discriminant हम लोगा equals to 0 देखने को मिलता है तब equal roots हमें देखने को मिलता है B का value कितना है put कर देजे B का value हमें देखने को मिल रहा है that is 2M minus 2M minus 4 का whole square तो हम लोग लिख लेते हैं 2M minus 4 का whole square minus 2 4AB तो 4 into A, A कितना है that is M square X square तो इसके साथ रहता है na into C, C का value कितना है into 1 equals to 0 I solve करते है, solve करते है बहुत मज़ा आएगा A square, A square करेंगे कितना मिलेगा हमें इस figure को मिटाते हैं, note कर लीजे फटावट से 1, 2, 3, ठीक है, बहुत अच्छे बाद है अब figure हमें, हमने जितना भी concept था समझ लिया है I formula put करते, A square, that is 4M square plus B square, that is 16, minus 2AB तो 4, 2, 8, 2, 16, 16M plus, sorry, minus, minus, minus कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा 4, 4 into M square, that is 4M square equals to 0, 4M square, 4M square cancel हो गया, तो हमारे पास क्या आया minus 16M, plus में इदर गया तो minus 16, minus से minus 16, 1 जा 16, यानि M का value कितना आया 1, M का value कितना आया 1, option number B is the right answer कोई issue है, कोई issue है question में, I hope कि ये question भी आपको अच्छे से, और clearly समझ में आया होगा, अगर किसी टैप्स का कोई भी confusion होता है, तो आप हमें comment section में जरूर बताएंगे, मिलते हैं next studio में, question number 43 के साथ